आज शनी वार है, शनी देव का वार है, महिमा प्रमपार है, न्याय अधीश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव अपने भगतों के सदा ही भागे विधाता है सूर्य देव इनकी है पिता और छाया देवी माता है काग विमान सवार है, शनी देव का वार है, महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है, शनी देव का वार है, महिमा प्रमपार है, न्याय अधीश कल युग के इनको कहता सब संसार है सची मन से जो भी करते शनी देव का ध्यान है, शनी देव अपने भकतों पे रहते में हरवान है, करते सदा उपकार है, शनी देव का वार है, महिमा प्रमपार है, न्याय अधीश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है, शनी देव का वार है, महिमा प्रमपार है, न्याय अधीश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनीवार है पाप कर्म जोद करेंगे इनकी नजर सी ना बच सकती है पुन्नी कर्म और पाप कर्म का सभी हिसाबी रखती है रखती नजर लगतार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है सभी ग्रहों में शनीदेव का बड़ा ही और तमस्थान है पापी को दन और भगतों को देते ही वर्दान है इनको ये अधिकार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है भूली से भी भूले कोई ही शनीदेव ना हो जाए वाक्र द्रिश्ट फिर आप की हम पर कभी भी ना पढ़ने पाए इतनी मेरी पकार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है कोई कश्ट ना आते जसकी सर पर तेरा हाथ रहे जो समान करे तेरा तो सदा ही उनके साथ रहे हुटी नाला चार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है तेरी भगती में लग रहिमन कभी भटकने ना पाए दुखों का साया भी हम पर तो कभी भटकने ना पाए बस इतनी हिपुकार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शिंगणापुर तरवार तुम्हारा देखा बड़ा निराला है नहीं किसी घर में तरवाचा और नहीं कोई ताला है अगभतिये चमकार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है चोरी करने की नियत से जो भी यहां पे आता है दंडित करते आप उसे फिर वो अंधा हो जाता है होता नाउपचार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधीश कल युग कीन को कहता सब सलसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है ज्याए भी शिकलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनीवार है काली तिले और काले उरत सब तुम को यहां चड़ाते हैं वस्त्र भी काली और लोही के आभूशन से सजाते हैं अद्भुती शिंगार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है आपके दर्शन मात्र से ही सोए भाग जग जाते हैं दर्शन करने आखो भगते ही रोज तेरे दर आते हैं लंबी वड़ी कतार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है मन में कोई दोश हमारे शनी देव कभी ना आए हम तो हमेशा सचाई के रस्ते को ही अपनाए तब जीवन साकार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है तेरी नाम का ही शनी देवा हमने निया सहरा है जब जब संकट आया कोई हमने तुम ही पुकारा है तुमने दिया उबार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय देश कलियों की इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा प्रमपार है ज्याए भी शिकलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनिवार है शुब चिंदक हो तुम भगतों के मझ पर भी किरपा कर दो तिर चर्णों में सद जुकाओ शनी देव अपनी सर को तुही तारन हार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है अपना मन तेरी भगती में ही शनी देव सदा चूर रहे साधी साती धैया आपकी हमसे हमेशा दूर रहे तेरा ही उपकार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव तेर किरपा से ही जीवन भी तेरा हाँ खुश हाँ जब जब भी हम लगे भटकने तुम ने आकर लिया तुम्भा सुखी मेरा परवार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनी वार है शनी देव का वार है महिमा अपरंपार है न्याय देश कलियों के इनको कहता सब संसार है आज शनीवार है तुमने जो पकार किये हैं कभी भुला ना पाएंगे हर दम तेरा नाम चपेंगे तेरे ही गुण गाएंगे खिर्पा तेरी अपार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधिश कल युग केन को कहता सब संसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधिश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनीवार है हन से राजर लहन की विंदी तुमने तो सविकार की पार लगा दो नहीं आब तुम खोजी सुरेश कुमार की वर्ना जीवन भार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधिश कल युग के इनको कहता सब संसार है आज शनीवार है शनीदेव का वार है महिमा प्रमपार है न्याय अधिश कल युग के इनको कहता सब संसार है हम साला सर की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हम साला सर की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार रुल्हाडी नामक एक गाउं में रहते थे लक्षीडा संच्छै पुत्र एक पुत्री जिसका था कानीना अनुमान भक्त था छोटा बेटा नाम था मोहनदाद अती प्रेम था बहना से रखता था ख्याल वुखाद फिर साला सर के सुख राम संग बहना ब्याही थी धूम धाम से उस जमान की वो सगाई थी ससूराल में भी कानी को प्यार मिला था अपार एक बेटे ने जनम लिया रोसन कर दिया संसा हसी खुसी जीवन की वो काड़ी को चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरम की हनुमार हे राम जैस्री राम हे बजरम की हनुमार हसता खेलता इनका घर था हरा भरा परिवार अचानक एक दिन सुख राम हो जाते हैं वीमार दवदारू नाकाम आई गए वो स्वर्ग सिधार कानी देवी के जीवन में मच गया हाहा कार अनात हो गए सारे औरों हो गए सब लाचार अन्हो नीरुन हाडी काओं वो पहुँच गया समचार चिन्ता में सब डूब गए फिर करने लगे विचार और साला सर से कानी को माई के लिया उतार कब पता नहीं जीवन में सुख दुख आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बच्रम की हनुआन हे राम जैस्री राम हे बच्रम की हनुआन पुत्र संकानी भीमाए के अपने रहने लगी भारी गम को धीरे धीरे करके सहने लगी समय को था मनजूर वो ही हवा बहने लगी कुछ एक दिन मन में आया और वो यू कहने लगी सारी उम्र माएक में गुजरे अच्छी बात नहीं पुत्र भी कुछ हुआ बड़ा अब वो हालात नहीं बोले मोहन क्यूं खडा मन वहना ग्यात नहीं पर जाओगी नहीं जब तक मोहन साथ नहीं फिर साथ वहन के मोहन आ गए ये बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैसी राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जैसी राम हे बजरंगी हनुमार रहने लगते हैं आकर अब हो तो साला सर काओं की अपनी सारी मोहमाया को त्याग कर खेती से खलियानी से वो करने लगे बसर खेल खेलते संग भांजा आ जाते जब घर कड़ी महनत भी करके ठकने का था नहीं असर देख भाल में उनकी वो कोई रखते नहीं कसर धीरे धीरे यूं करके वो समय था रहा गुजर बाला जी की भी उनको कम रहने लगी खबर जीवन में ऐसे भी फिर वो पल आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुआर हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुआर बीच बीच में बाला जी कहते थे दे दर्शन भूल रहे हो मोहन तुम तो अपना ही भगवन लगने लगा मोहन को भी ये काफी भूल हुई काम मगन जादा होना भी बात फिजूल हुई फिर भान जैकी अपने वो कर देते हैं शादी प्रभु भजन करने लगे कुछ लेके वो आजादी सागछात दो दर्शन देव करने लगे दुआ फिर अचानक उनके साथ कुछ ऐसा ही हुआ हुआ था किस्सा जो वो आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैसी राम हे बजरम की हनुमार हे राम जैसी राम हे बजरम की हनुमार इक दिन सब बैठे थे वो भी कर रहे भोजन आ करके एक साधू बोले आलक नीरंजन दोड़ पड़े थे ये सुनके नंगे पाओ मोहन गिर गए पैरों में बोले तुम्ही मेरे भगवन करने लगे थे विंती आओ घर जी मेरे चलो बाहर से ना लोटो सबसे आके तुम भी मिलो बात मान के मोहन किया गए थे वो घर पर आशिरवाद दिया सबको और हाथ रखा सर पर आपस में क्या बात हुई ओ आज बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बचरंगी हनुमार हे राम जैस्री राम हे बचरंगी हनुमार बोले के जैकारे घर वो लाए बाबा को हीर चूर मा मिसरी प्रसाद चखाए बाबा को प्रसन हो बोले बाबा अब मांगो तुम वर्तान मोहन बोले कर दो सारे सला सर पे एहसान बाबा बोले हो जाओंगा एक दिन विराज मान स्रथा से जो आए संकट कटेगा सारे जहान मंदिर का निर्मार काम भी हो जाए परवान बता कि ये हनुमान हो गए एकदम अंतर ध्याओं करदर संसारे आपस में ये मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बचरंगी हनुमान हे राम जै स्री राम हे बचरंगी हनुमान मोहन जी ए कांत में जाकर धूनी लिया राम हां कटने लगे कष्ट लोगों के आये जो भी यहां भक्ती और शक्ती का चलने लगा यहां चर्चा सच्छे मन से आता उसको मिलने लगा परचा एक दिन सालम नाम कठा कर आया था दर पे कहने लगा बाबा डाकू आ जाते मेरे घर पे बाबा जी ने सालम को एक दिया जंडा पारस भे जो इसको होगा वो सब ही ठंडा मन बदल जाते हैं डाकू वो पच्चताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुआर हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुआर नागोर जिले में होता है एक असोटा गां जोत रहे थे हल खेत में क्रीशक मोटा राम रुके बैल चलते चलते कुछ फस गया हल में मोटा राम जमीन खोदने लग गए उस पल में मानिक पत्थर उसको वो तो लगे फैकने दूर पेट दर्द होने लगा रुक गए हो के मजबूर पतनी ने आ करके देखा देकर उसको ध्यान मुर्ती है बाला जी की मेरे प्यारे हनुमान वहां के राजा मुर्ती साला सर पहुचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बचरम की हनुमान हे राम जै स्री राम हे बचरम की हनुमान पुराना घाव थठा गुर्जोदावर की कमर में फर्याद लेके आया था वो बाला के दर में जो की दुवा गायब हुआ दर्द पल भर में इतनी पीडा ना सहते पहले आ जाते घर में जो रावर खुस हो बोला मैं मंदिर बनाऊंगा चहिएगा जो भी मैं वो हर चीज लाऊंगा मोहन बोले नूर मोहमद नाम का कारी गए बुला कर ले आओ ठाकुर तुम उसके घर जाकर फिर मंदिर सालासर का वो ही बनवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार शीकर के राजा थे इक वो देवी शिंग महान कई वरसों से नहीं होई थी उनके घर संतान आये पास में मोहन दास के सुनके उनका घ्यान बाबा जी ने फिर उनकी विंती ली थी वो मार मोहन दास ने राजा को बताई थी एक विधी जाओ पुत्र हो जाएगा और होगी प्रैसित्धी दस महीने में पुत्र हुआ आये करने गुणगान धर्मसाला बनवानी है कुछ भूमी दे नीदा जो भी देना हो तो राजा वहां लिखवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माण धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बचरंगी हनुमार कान ही थी राजी बहु बेटे और पोतों में मोहन दास भिमगन भक्ती घूणे और जोतों में एक दिन वैहन कानी थी छोड़ गई जग को छोड़ गई संसार और पा गई है रब को मोहन दास से ये गम तो सहना हुआ मुस्किल प्रकट हुए बजरंगी कहे इसका ना कोई हल जाना ही होता है किसी को आज किसी को कल होनी रहती होकर तू अपनी राहे चल समझ गए मोहन दास काम में लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड थाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार कर दिया भांजा घायन डाकू के सर नाम का क्रोधित हो गए मोहन जब पता चला पैगाम का डाकू के पीछे दोडे वध करने का मन बना फकीर को सोभा ना दे एक साधू किया मना वो आप ही मर जाए उसने पाप की घणा मंदिर में ले आते हैं वो भांजा तो अपना करते हैं वो बात चीत बर्थ के सब के साथ यही रहेगा उदर सिंग बजरंग ही इसके ना कहें राधे स्याम जो मोहन प्रभु में समाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार